हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। दोस्तों आज की बहुत ही बड़ी ऑफिशियली अपडेट निकल के आ रही है। दोस्तों फाइनली पाँच साल बाद, जी हां 2016 में भर्ती निकाली गई थी UPSSSC Je की। इसका जो है चुनाव दोस्तों मार्च में होगा और चुनाव की वजह से यहाँ पे आप लोगों का एग्जाम डेट पाँच साल के बाद जारी किया गया है। जी हाँ, तो यहाँ पे जो है UPSSSC Je 2016 का एग्जाम डेट आ चुका है। चार सौ नवासी पदों पर यह दोस्तों भर्ती 2016 में निकाली गई थी। इसका जो है एग्जाम डेट यहाँ पे आ चुका है, जो कि बिल्कुल अभी-अभी ऑफिशियली नोटिस निकल के आ रही है और सरकारी रिजल्ट के ऑफिशियली वेबसाइट पर भी यह अपडेट आ चुकी है। ऊपर आप लोग देखोगे या मैं आपको बिल्कुल होम पेज दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों होम पेज है और यहाँ पे जैसे कि एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पे आओगे तो यहाँ पे देखिए UPSSSC junior engineer JE 2016 exam date, इस पर आप लोगों को दोस्तों क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे एक नोटिस मिल जाएगी, उस नोटिस को क्या करना होगा, डाउनलोड कर लेना है। और यहाँ पे देखिए 23 नवंबर 2021, बिल्कुल आज ही अभी अभी यहाँ पे नोटिस जो है निकल के आ रही है। और ये सारी इन्फॉर्मेशन आप लोग पढ़ लेना। चार सौ नवासी पदों पर यह भर्ती निकाली गई है, इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन है। लेकिन हाँ दोस्तों, विज्ञापन संख्या 28 परीक्षा 2016, तो 2016 का दोस्तों यहाँ पे एग्जाम डेट आ चुका है। अब यहाँ पे देखिए तो 19 दिसंबर रविवार को आप लोगों का एग्जाम होगा। इसके जस्ट 10 दिन पहले यानी कि दिसंबर में ही आप लोगों का एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। तो 19 दिसंबर 2021 रविवार को UPSSSC Je 2016 का एग्जाम होगा। तो दोस्तों पाँच साल बाद जो है इसका एग्जाम डेट यहाँ पे जारी किया है। जब यहाँ पे पहले चुनाव था पाँच साल पहले उत्तर प्रदेश में, तब यह भर्ती निकाला गया था। अब यहाँ पे दूसरा दोबारा चुनाव हो रहा है। इसके बाद देखिए अब यहाँ पे एग्जाम डेट जारी किया है। फिर पाँच साल लगेंगे रिजल्ट में और फिर पाँच साल लगेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, पाँच साल लगेंगे ज्वाइनिंग में। ऐसे करके जो है आप लोगों का रिटायरमेंट का समय आ जाएगा। ठीक है, मजाक कर रहा हूँ, लेकिन जैसे हो रहा बिल्कुल सही है। तो दोस्तों कैसा लगा अपडेट जरूर बताइएगा। जो भी आपके पास डिटेल्स या कोई आपका सुझाव है, कोई जानकारी चाहती हो या अपनी राय हमें नीचे कमेंट्स जरूर कर दें। तो thank you.